कि यूटूब चैनल पर इक्सास है पार्टी में आप सभी का हर्दिक श्वागत है गुड इवनिंग टू ओल ओ फ्यू मैं री तू यह आपकी लाइब्रेरी साइंस में जो आज की आपकी क्लास होगी यह आपकी इंपोटेंट जो आपकी फुल फोम है जो आपकी इंपोटें फुल फोम है वह आपको करवा जाएगी यह किलास आजा जाओ जो आपकी और याट्जाम से पहले जो आपके क्लास होगी इसमें आपको सारी जितनी भी आपकी इंपोटेंड तैपुन जो आपके फुल फुल फोम आपको करवाए जाएगी चलिए टाइम वेश्ट ना करते हुआ अपनी पहले आपके fule form है sixingen अभी अ फुल rom हो सबसे पहले आप प्रोब्रल झाप है कौना इंडक्स कैम इनडेक्सिं थेला ही तो ए Dopór नाइ जो आपके दी गाई इसके इंक्रोन क्या है एनडम शॉइब फुल अबस्तेक्टिंग एंडेक्शिंग। AI की फुलफॉम क्या आपकी पहली फुलफॉम है तरड़ा आपकी एंगलो अमेरिकंग कोड़ आ और से आपके ऐंगलो अमेरिकन कोड liegen नंबर पर पर आपकी ई आ ऐंगलो अमेरिकन कैटालोग इंग रूलोग और और फिर आपके छटी है यचा एक रस सेकंड अग्लो अमेरिकन नकेटारोग इंग रूल्स सेकंड चाट्वी फुलफो में आपकी एल एल आपकी एल एल डियार अमेरीकन एसोशेशटर ओफ लो लाईब्रेरिज नेक्स्ट अब आपकी नौबे नमर पर नौभी फुलफो में आपकी आपकी फुल फॉर्म ए एसल दा अमेरिकन एसोशेशन ओफ स्कूल लाइब्रेरियन्स ग्यार्वी आपकी एए टी आर्ट एंड आर्चिटेक्चर थीसिज बार्वी आपकी एबी ए दा एंटी क्वेरन बुक सेलर्स आसोशेशन ओफ अमेरिका इसमकिंदर फिलफोर पतना क्वेर्चेशन जलेंगे एब आगे की पुल फॉर्म अब हम देखेंगे अब आपकी है थार्टी फुल फॉर्म ए वीन नेक्सट आपकी ए बियने आस्ट्रेलियन बिब्लियोग्राफिक नेट्वर्क एसी आई एंटी राउरर्ज एसी आपकी एंटी रियोरिजिंग कोमन आईशोलेट 15 आपकी एसी आरल दा एसोशेशन ओफ कोलीज एंड रिसेर्च लाइबरेरीज 16 आपकी आसी टींटी कंटर्फिटिंग ट्रेड एग्री मेंट नेक्स्ट आपकी 17 पुलिफ सुम में एडी नैट एहमदबाद लाइबरेरी नेटवर्क एडीओ नाईएस और्टिकल डिलीवरी ओवर नेटवर्क इन्फॉर्मेशन सिस्टम नेक्स्ट आपके नाइंटीन एए सिटी एसोशेशन फॉर एजुकेशन कम्मिनिकेशन एंड टेक्नोलोजी यह सभी जो आपको फुल फॉर्म करवाई जारी आपके एक्जाम में पूछी जाती है तो इसलिए आपको जो इंपोटेंट की एग्रिनेट एग्रिनेट की क्या आपकी अग्रिकल्चर नेट्वर्किंग ट्वेंटीन हापकी एग्रिस इंटरनेशनल सिस्टम पॉर एग्रिकल्चरल साइन्स एंड टेक्नोलोजी साइन्स एंड टेक्नोलोजी ट्वेंटीट आपकी एई आई आई आर्टिशियल एक्शन नेक्स्ट अब आपकी 2525 में आपकी दिये यह ए आई एफ एफ ओडियो इंटर्चेंज फाइल फॉर्मेट 16 अब आपकी एक ए आलसो नोन आज 27 आपकी एले अमेरिकन लाइब्रेरी एसोशेशन यह आपकी वेरी वेरी इंपोर्टेंट है एले क्या आपकी इंपोर्टेंट है वेरी वेरी जो अमेरिकन लाइब्रेरी एसोशेशन नेक्स्ट अब आपकी एल्पी एल्पी के आपकी एडवांसमेंट ओफ लाइब्रेंशिप इन थार्ड वर्ल्ड प्रोग्राम नेक्स्ट आपकी 29 A.N.B. आश्ट्रेलियन नेशनल बिबिलियो ग्राफ 30 आपकी A.N.S.I. अमेरिकन नेशनल स्टेंडर्ड इंस्टीट इस्टेंडर्ड इस्टीट आपकी A.P.I. एप्लिकेशन प्रोग्रामिंग इंटर्फेस 32 आपकी A.R.L. एसोशेशन ओफ रिसर्च लाइब्रेरी इस 33 आपकी A.R.P. एडवांस्ट रिसर्च प्रोजेक्ट एजेंसी 3 34 आपकी A.R.P. एडवांस्ट रिसर्च प्रोजेक्ट एजेंसी नेटवर्क 35 पे आपका दियाएगे एश्का एश्का ओटोमेटिक सब्जेक्ट शिटेशन अलर्ट 36 आपकी A.S.C.I.I. यह क्या आपकी अमेरिकन स्टेंडर्ड कोड फॉर इंफॉर्मेशन इंटर्चेंज नेक्स्ट नेक्स्ट क्योर चलेगे नेक्स्ट आपका 37 A.S.C.I.S. आउस्ट्रेलियन स्कूल केटलोगिंग इनफॉर्मेशन सर्विस 38 आपकी A.S.I.S. अमेरिकन सोसाइटी फॉर इंफॉर्मेशन साइंस 39 आपकी A.S.C. क्या आपकी अनुमेल इस्टेट ओफ नॉलिज 40 पर आपकी A.S.L.E. यह भी आपकी इंपॉर्टेंट है जो 40 फॉल फॉर्म है आपकी 40 नंबर पर 40 फॉल फॉर्म दी गई आपकी A.S.L.E. यह भी आपकी इंपॉर्टेंट है एस्टेशन फॉर इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट प्रिवेशली दा एस्टेशन ओफ इस्पेशल लाइब्रेयर्स एंड इंफॉर्मेशन ब्यूरो चलिए नेक्स्ट नेक्स्ट आपकी 41 A.S.S.I 77 A.E. Applied Social Science Index and Abstract 42 फॉर्म फॉर्म आपकी 43 है 43 पर आपका बार के दिया गए बार क्या आपकी कट आब आपकी ऐस्जा है बीबिक बीप्लियोति कल बीप्लियो ग्ल क्लासिफिकेशन 44 पर आपका दिया गें बी बी एस बाब ऑबा हो सो बाबा एक रिंच सेन्टर नेच्स तब आपके 45 सो फोटी फाइव पर देहां आपका विक्षिस यहीं आया निवी से आपका बिस प्लासिफिकेशन और बिबिलोग्राफिक estás क्लासिफिकेशन पर है बिसे चाटलोग ऑफ मुजिक क्लासिफिकेशन चलिए नेक्स्ट रबी नेक्स्ट क्या है बी आई एए बुक इंडेक्स एंट्री 49 हापकी बिर्पी बिर्पी में क्या दिया गया आपका बिर्पी जो आपकी है यूनाइटिड इंटरनेशनल ब्यूरोग्स फोर दा प्रोटेक्शन ओफ इंटेलिक्ट्वल प्रोपर्टी नेक्स्ट अब आपके बिया एस ब्यूरो ओप इंडियन स्टेंडर्ड बियल है ब्रिटिस लाइब्रेरी और ब्लेज क्या होगा आपकी यह भी आपकी इंपोटें क्यों स्टेंट घूरो ओपकी सर्विस डिवीजन पर आपकी दीगई है ब्लर और एंडडी ब्रिटिस लाइब्रेरी रिसर्च एंड डेवलपमेंट डिपार्टमेंट ब्यूरोपों ब्रेटीस नेशनल लाइब्रेरी बीपीपी बुक्स प्रजेंटैशन प्रोग्रम ब्य बूलेटिन बौर्ट पौर लीप्रेरी जुन crazy बॉर्ड फोर लाइब्रेरी सोन कर स्षदम्स का कलीबर कह refers to convention on automation of libraries in education and research institution I अब आपका next है case, CS है आपका current awareness service, current awareness service, चलिए next आपकी, next आपकी दी गई है 63, 63 आपकी है कैटलीन कैटलीन के आपकी current catalog online national library of medicine, library of medicine, चलिए इसके बाद आपकी 64 टैटनी, catch word and trade name index, 65 पर आपकी CC दी गई है, colon classification और CC से का current content ISI, ISI होता है और triple C जो आपका दिया जाता है Central classification community, UDC, 68 पर आपका फिर से triple C है, इसका होता है, copyright के लिए रहें center, फिर आपका triple C है, classified catalog code, तो triple C से देखे, आप जो triple C आपको दी गई है, triple C से आपकी कितनी full form बनी है, तीन full form आपकी बनी है, triple C से एक आपकी होगी Central classification committee, एक आप होगी आपकी copyright के लिए रहें center, फिर आपकी next है classified catalog code, next आपकी CCF, 70 पर आपकी देगे CCF, common communication format, 71 पर आपकी CCML, comprehensive core medical library, 72 आपका CD है, compact disc, CD-ROM है आपकी compact disc, read only memory, CDS है आपकी cataloging distribution service, distribution service, next आपकी 75, CDS, computerized documentation system, 76 आपकी CIE, class index entry, class index entry, आगे आपकी 77 पर है, CIE, current index to general in education, to general in education, चलिए, next आपकी slip, यह भी आपकी important है, जो 78 आपकी है, 7th slip, यह भी आपकी बार-बार पुछी जाती है, Chartered Institute of Library and Information Professionals, next आपकी CIM, accumulated index medicals, 80 पर हापकी CIP, cataloging in publication, 81 है CITNLN, current information transfer in English National Library of Medicine, 82 पर हापका CLIR, council on library and information resources, next आपकी 83, CMS, content management system, COM है, आपकी computer output, microphone film, फिची, कोमला है, आपकी कोमला, यह भी आपकी important है, यह भी आपकी बार-बार पूछी जाती है, Commonwealth Library Association, 86 पर आपका है, compass, computer-aided subject system, 87 है, आपकी copset, current online patent in science and technology, 88 पर आपकी next, counter, counting online uses of network electronic resources, next आपकी 89, 89 पर आपका देगे CPL, तो यह क्या आपकी कलकुता पब्लिक लाइब्रेरी, 90 आपकी CPM, critical path method, यह दोनों की दोनों, आपकी important है, next आपके CPT, committee on preservation in temperature climate, CPU है, अब आपकी central processing unit, CRE है, cross reference entry, 94 है, आपकी CRG classification research group, 95 पर आपका क्राइब दिया गे, cross reference index entry, index entry, next आपकी 96 पर है, CTI, current technology index, CURL है, आपकी consortium of university, research libraries, research libraries, चलिए, next आपकी 98 D2D, document to delivery, 99 पर आपकी DBMS, database management system, 100 है, आपकी DCMI, Dublin core metadata initiative, DDC है, आपकी DAV decimal classification, यह भी आपकी important है, next आपकी DDS है, document delivery service, यह दोनों आपकी important है, डैलनेट होगा, डैजी जोग, यह चारों यह जो आपकी, चारों के चारों के चारों यह क्या है, यह जो चारों आपकी दी गई है, चारों के चारों आपकी important full form है, DDC होगा, DDS होगा, डैलनेट और डैजी जोग, तो इसमें जो आपकी DDC है, यह आपकी है, डैवी डैवी डैशीमल classification, DDS है, document delivery service, डैलनेट है, आपकी developing library network और डैजी जोग क्या है, आपकी defense science information documentation center, चलिए next page, और next आपके page पर दी गई है, 105 वी जो आपकी full form है, DLA, division of library automation, DLA आपकी digital library federation, DMAIC, define measure analyze, improve control, DNS है आपकी domain naming system, DOCS है आपकी display operator, console support, next आपकी है, DOI, digital object identifier, 111 पर आपकी DOS, disk operating system, चलिए next आपकी DRDO, DRDO क्या आपकी defense research and development organization, 130 पर आपकी DRTC दी गई है, documentation research and training center, DRTC और DRDO भी क्या आपकी important है, next आपकी DSP, digital signal processor, 115 पर आपकी DSS, decision support system, 116 पर आपकी DTP, desktop publishing, EB है आपकी exabyte, EB क्या है, exabyte, next आपकी है, EULA, end user license, agreement, 2019 पर आपकी FID, international federation of information and documentation, next आपकी 120 पर है, FORSA, FORSA क्या आपकी forum for resources sharing in astronomy and astrophysics, 121 पर आपकी FRED, functional requirement for authority data, 122 पर आपकी FRBR, functional requirement for bibliographic records, 123 पर आपकी FSFF, free software foundation, 124 पर आपका FTE, full time equivalent, full time equivalent, 125 पर FTP, file transfer protocol, protocol, चलिए, next आहिए, next आपकी shepherd, next 29 पर आपका देगे GBGB, GB GB क्या होता है, GBGB, next आपकी GIP graphics interchange format, GPRS आपकी journal packet radio service, 129 पर आपकी देग़े, GSDL, greenstone digital library software, 130 पर GUI graphical user interface, 130 पर हैē针 받고 health, & bio sciences libraries section, सबस्क्राइब लेंग्वेज्ट आपकी हैपर टेक्स्ट मार्क अप लेंग्वेज्ट नेक्स्ट आपकी हैपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटो कोल 135 पर है आई ए सी एस इंटरनेशनल आसोशेशन ओफ क्लासिफिकेशन सोसाइटीज 156 इन इटनेशनल अटोमिक अनर्जी एसी 1700 आई श्रिक इंडियन एसोशेशन ओफ इस्पेश्ल लाइब्रेरी इंड इंफ यसेशन और इंटेज़ीन इसेंसर बहुतें इसी एफ टि Zurस उफ लाइब्रेरी इंड इंफॉर्मिशन इंटरनेशनल काउंसिल ओन आर्चीव 142 पर है इस इंटरनेशनल कमीटी ओफ दा ब्लू सिल्ड ब्लू सिल्ड नेक्स्ट आपकी 143 143 पर दी गई है इंटरनेशनल कोलिशन ओफ लाइब्रेरी कंसोर्टिया नेक्स्ट आपकी इफला यह भी आपकी इंपोर्टेंट है इंटरनेशनल फैडरेशन ओफ लाइब्रेरी एसोशेशन और इंस्टिटूशन नेक्स्ट आपकी 145 वी इंस्टिटूट इंटरनेशनल डी बिबिलियोग् पीक्ष 176 इन्सिटीट इंटर्नेशनल डी डिदोक्युमेंटेशन नेक्स आपकी आयले भी आपकी कई बार पूछे जाती है इंडिये लाइब्रेरी ऐस्टीएशन इंटर लाइब्रेरी लोन नेक्स्ट आपकी 149 है आएम इंडेक्स मेडिकर्श आइम आपकी दुबारा इसमें क्या इंटरनेशनल मेर्क नौ पार्ट यूबी सी आएम नेक्स्ट आपकी 151 आएम इंफोर्मेशन मेनेजमेंट आएमसी इंटरनेशनल मिटिंग ओफ कैटालोगिंग एक्सपर्ट 153 आपकी इंब इंडियन नाशनल बिब्लियोग्राफी एक्सटोवन पर है इंडेश्ट इंडियन नेशनल डिजिटल लाइब्रेरी इन इं इंफोर्मेशन सिस्टम चलिए नेक्स्ट आप 부분ि 178 आएन पी ऐडियोसी इंंटर्शनल पर डिजिंटांट दोक्यूमेंटेशन सर्विस चलिए आपकी नेक्सट इस डोग इंस डोग भी हम्विए आपकी इंपोर्टेंट है इंडियोण नेशनल साइन्टिफिक डोकुमेंटेशन सेंटर 159 है आपकी इंस्पैक इन्फोर्मेशन सर्विस फोर दा फिजिक्स एंड इंजिनियरिंग कम्मुनिटी नेक्स्ट आपकी आई-पी इंटरनेट प्रोटोकोल इसके बाद आपकी 161 पर आई-पी इंटरनेशनल पॉब्लीश आपकी आई-पी इंटेलिक्चल प्रोपर्टी राइट चलिए नेक्स्ट देखेंगे अब नेक्स्ट नंबर आपका 163 आई-आर इंटरनेशनल रिडिंग आशोशेशन 165 पर है आई-आर-म इन्फोर्मेशन रिसोर्सिस मैनेजमेंट 166 पर आपकी आई-एस-बीड है कि बीड़ी है आपकी यह भी आपकी इंपोर्टेंट है कि आपकी बार-बार एह रिचिछ होती है आपकी पूछी जाती है तो यह भी आपकी इंपोर्टेंट है चलिए नेक्स्ट आप आभ़ आपकी IA hyvin इसधी इंट्रनेशनल सीडियल डाटेशन 170 है ISI Institute for Scientific Index Language Test Next आप आपकी 171 171 पर आपकी ISILT Information Science Index Language Test 172 है ISIS Integrated Set of Information System 173 आपकी ISKO International Society for Knowledge Organization 174 पर आपकी ISO दी गई है International Organization for Standardization नेक्स्ट आपकी 175 आइसो नेट आइसो नेट वर्क 176 इस इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर नेक्स्ट आपकी ISRN International Standard Recording Number नेक्स्ट आपकी ISSN International Standard Serial Number IT आपकी Information Technology नेक्स्ट आपकी है JIST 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 Journal of the Association for Information Science and Technology नेक्स्ट आपकी 181 है JNET Joint Academic Network नेक्स्ट आपकी 182 जोकले Joint Council of Library Association of India चलिए नेक्स्ट आप आपकी 183 183 पर दियागे आपका JILA Journal of Indian Library Association JPEZ Joint Picture Expert Group 185 पर आपका दियागे के भी किलो बाइट्स कीवर्ड एलोंग साइड कंटेक्स्ट नेक्स्ट आपकी KWIC कीवर्ड की ना ओफ कंटेस्ट नेक्स्ट है KWOC कीवर्ड आउट ओफ कंटेक्स्ट लेंप आपकी Linux Apache MySQL पिर 190 पर आपका लैन दियागे लोकल एडिया नेटवर्क इसके बाद आपका लेजर में आपका दियागे London and South Eastern Library Region LC आपका Library of Congress और LCC के आपका Library of Congress Classification ये दोनों भी आपकी इंपोर्टेंट है कई बार आपके पूछी गई है नेक्स्ट आपकी 194 पर LCC and Library of Congress Control Number 195 पर LC Mark Library of Congress Machine Readable Cataloging नेक्स्ट आपकी 196 है LCSH Library of Congress List of Subject Heading चलिए नेक्स्ट अब हम देखेंगे नेक्स्ट पर आपकी 197 LIS Library and Information Science 198 है LISA Library and Information Science Abstract 199 है Lista Library Information Science and Technology Abstract LRC है आपकी Library Research Circle LSTRC है Literature Selection Technical Review Committee चलिए नेक्स्ट आपकी दोसों दोपर माला दोसों दोपर क्या आपका माला M.A.L.A. M.A.L.A. Madras Library Association फिर आपकी मैन है Metropolitan Area Network दोसों चार पर आपकी M.A.L.A. Medical Library Association of India दोसों पाच पर आपकी मापा Medical and Aromatic Plant Abstract चलिए नेक्स्ट आप आपकी दोसों चैपर मार्क मार्क क्या आपकी Machine Readable Cataloging M.A.L.A.M.B. आपकी Megabytes Madras Madras भी आपकी Important है Medical Literature Analysis and Retrival System फिर दोसों नों पर आपका Madeline है Madras Online 210 पर आपका मेस है Medical Subject Heading Medical Subject Heading चलिए अब हम Next देखेगे Next आपकी 211 पर है M.A.M.I.F. है आपकी Mark International Format 230 मिप से Million Instruction Per Second फिर आपका M.A.M.S. है Management Information System MRP है आपका Master Reference File UDC MS-DOS है Microsoft Disco Operating System इसके बाद है N.A.L. National Agriculture Library N.A.P.L.S. है National Pollution Library and Information System N.A.T.O. है North Atlantic Treaty Organization N.B.S. है National Bibliographic Service N.C.P. है Network Control Protocol N.C.S. है आपकी National Center for Super Computer Application इसके बाद नेक्स्ट है N.C.T.E. National Council for Teacher Education N.D.L. है National Digital Library नेक्स्ट आपकी नेक्स्ट आपकी N.A.P.S. नेस्टिड पहराज इंडक्शिंग सिस्टम N.A.P.A. National Institute of Educational Planning and Administration इसके बाद आपका निश्कियर ये भी आपकी इंपोर्टेंट है 227 पर जो निश्कियर रहे ये भी इंपोर्टेंट है National Institute of Science, Communication and Information Resources फिर है निशाट National Information System for Science and Technology फिर है इसके बाद N.K.C. National Knowledge Commission नेक्स्ट आपकी 230 दोसो तीश्वी आपकी एनलिस्ट नेश्नल लाइबरेरी एंड इंफोर्मेशन इंफ्रस्ट्रक्चर फोर स्कॉलरी कंटेंट 232 है N.R.E.N. National Research and Education Network 233 है आपकी NSF National Science Foundation 233 है N.L.M. National Library Mission नेक्स्ट आपकी N.U.C. National Union Catalog इसके बाद है आपकी N.U.C. S.S.I. National Union Catalogs of Scientific Serials in India 234 पर है आपकी O.A.I. Open Archives Initiative इसके बाद नेक्स्ट पेज़ पर हम चलेगे 237 O.I.A. PMH Open Archives Initiative Protocol for Metadata Harvesting 238 पर है आपकी O.C.L.C. Online Computer Library Center 249 है O.C.R. Optical Character Recognization 240 है O.D.L.I.S. Online Dictionary of Library and Information Science 241 है O.J.S. Open Journal System OPEC Online Public Access Catalog O.C.T. क्या है आपकी Office of Scientific and Technical Information पर्शनल कंप्यूटर PCXT, आपकी Personal Computer Extended Technology, PCI, Posturizing Common Isolates, PCM क्या होता है, प्लस Code Modulation, फिर आपका Part, Program Evaluation and Review Technique, ये Part भी आपका कई बार पुछागे है, ये भी आपकी Important है, चलिए, Next आपकी PI, Publisher Identifier, Next आपकी 251 पर PIN, Personal Identification Number, पर नेक्स्ट आपकी 252, Planner, Planner क्या होता है, Promotion of Library, Automation and Networking in North Eastern Region, 253 पर आपका पॉपशी दिया गया, Postulate Based Permulated Subject Indexing, 254 आपका प्रिस इस प्रिजर्ड कंटेक्स इंडेक्स इंडेक्सिंग, System Random Access Memory, RAM क्या होती है, आपकी RAM होगी, Random Access Memory, RAM क्या होती है, आपकी Random Access Memory, ये आपका यहाँ पर लिखा है, Random Access Memory, जो आपकी RAM होती है, RAM क्या होती है, आपकी Random Access Memory, ये रैम क्या आपकी यहाँ पर लिखिया है, ये Random Access Memory, चलिए, नेक्स्ट आपकी RDA, Resource Description and Access, आपकी RFID, Radio Frequency Identification, RIC है आपकी Readers, International Classification, RLIN है Research Libraries Information Network, 260 पर आपका RRRR, LF दिया गए, राजर राम मुवान रोई Library Foundation, इसकी जो इस्तापना आपकी हुई थी, वो कब हुई थी, 1972 में इसकी स्तापना की गई है, कब जब इसका 200 वाज जनम दिन पर 200 वे, जनम दिन पर Next आपका है RSS, Really Simple Syndication, 262 पर SACO, Subject Authority Cooperative Program, Next आपकी SCERT, State Council of Educational Research and Training, SCIS है आपकी School Cataloging Information Service, SDI है आपकी Selective Determination of Information, SDIF है, SGML Documentation Interchange Format, SGML है, SGML के है आपकी Standardized General Markup Language, चलिए नेक्स्ट आपकी 269, SIG, Special Interest Group, SIN है, Subject Indicator Number, SISS, Society for Information Science, SKOS, Simple Knowledge Organization System, SLA है, आपकी Special Library Association, यह भी आपकी Important है, Next आपकी SLSS, Sears List of Subject Heading, चलिए, नेक्स्ट आप आपकी 275 पर, यह भी आपकी Important है, Software for University Libraries, आपकी 276 पर है, SPLT, Sub Substantive Patent Lottery, 277 है, आपका SQL Structured Query Language, चलिए, नेक्स्ट आप आपकी 288, 288 पर आपकी दी गई है, SRELS, सरधारंगनाथन, Indonant for Library Assigns, 20279 है, आपकी SRU Search, Retrival Via URL, Stairs है, Storage and Information Retrival System, IBM, TB होता है, TB, TCP और IP के आपका Transmission Control Protocol, Internet Protocol, नेक्स्ट आपकी 283, TDF Transborder Data Flow, 244 आपका TEI Text Encoding Initiative, फिर आपकी Test Thesures of Engineering and Scientific Team, 244 आपका ACURIL, The Association of Caribbean University Research and Institutional Libraries, TQM होता है, आपका ये भी आपकी TQM क्यापकी इम्पोर्टेंट है, Total Quality Management, नेक्स्ट आपकी 288, UAP, Universal Availability of Publication, UBC, आपकी Universal Bibliographical Control, चलिए नेक्स्ट आप आपकी 292, 90, UBCIM, Universal Bibliographical Control International Mark, 291 है UDC, Universal Decimal Classification, फिर आपकी 292 पर UDCC, Universal Decimal Classification Consortium, 293 में पर आपकी UFAD, U.S. Mark Formate for Authority Data, नेक्स्ट आपकी UFBD, U.S. Mark Formate for Bibliographic Data, चलिए नेक्स्ट आपकी दोसों पिच्चान में, दोसों पिच्चान में पर दियागा आपका UFHL, U.S. Mark Formate for Holding and Location, UGCI University Grant Commission, ये भी आपकी इम्पोर्टेंट है, दोसों, 962, नेक्स्ट आपकी UNESCO, United Nations Educational Scientific and Cultural Organization, ये भी आपकी इम्पोर्टेंट है, नेक्स्ट आपकी युनिमार्क, युनिवर्शल मशीन, रिडेबल कैटलोग, फिर आपकी युनिसिस्ट दी गई है, United Nations Information System in Science and Technology, ये भी आपकी इम्पोर्टेंट है, दोसों, 992 पर जो आपकी दी गई है, आपकी इम्पोर्टेंट है, चलिए, नेक्स्ट, नेक्स्ट आपकी दी गई है, तीन सो नंबर पर, तीन सो क्या आपका URL, युनिफोर्म युनिवर्शल रिसोर्स लोकेटर, दोस्त, तीन सो एक है, वीडियू, वीज्वल डिश्प्ले यूनिट, वीजी ए, वीडियो ग्राफिक एरा, वीनिटी, ओल यूनियों इंस्टिटूट फोर, साइन्टिविक एंड टेक्निकल इंफोर्मेशन, वी आईपी होती है, वोकेबली इंप्रोव्मेंट, प्रोजेक्ट एरिक, वी एल्सी के आपका वेरी लार्ज स्केल इंटिगरेशन, चलिए, आपकी तीन सो चैपर, वर्ड एंड ओथर इंडेक्स, वेन है आपकी वर्ड वाइड, जो आपका है, वर्ल्ड इंटलेक्चल प्रोपर्टी ओर्गिनाइजेशन नेक्स्ट आपकी 312 पर दी गई है डबलू एलाइसी वर्ल्ड ओफ लाइब्रेरी एंड इन्फॉर्मेशन कोंग्रेस 313 पर आपका डबलू एलनल वोशिंटन लाइब्रेरी नेटवर्क चलिए अब आपका 314 पर नेक्स्ट आपकी है याहू याट अनादर हायरेकल ओफिसस औरेकल ही वाई भी होता है योटाबाइट जड़ भी होता है जटाबाइट और जड़ बीबी क्या होता है जीरो बेस बज़र्टिंग यह आपका दिया गए तो यह आपकी फुल फॉर्म तो 320 तक आपने फुल फ पर देशकते हो चले जो भी बचे चैनल पर नया हो वह चैनल को सब्सक्राइब करके रखो और कल के लिए आपका जो कल एक्जाम है उसके लिए सभी को बैस्ट ओप लग अपना एक्जाम आप अच्छे से देना चलिए बिना आपको फिरी माइंड से फिरी हो करके आपना र पर आपको नहीं देना है तो आप रिलैक्स होके अपना एक्जाम दीजीएगा चलिए बैस्ट ओफ लग कल के लिए थैंक यू